सबसे पहले आप ये thumbnails देखो, जो मैंने AI का यूज़ करके सिर्फ एक click में बनाए हैं। ये thumbnails ना ही मैंने थम्बली से बनाए हैं, ना ही Leonardo और ना ही Lexica वगेरा से बनाए हैं। मैं आपको कोई भी paid या limited website के बारे में नहीं बताऊंगा, बलकि एक ऐसी website के बारे में आपको बताऊंगा, जो कि बिलकुल free में हैं। और आपको सिर्फ उस पर एक बार ही sign up करना है, फिर आप lifetime उसे free में यूज़ कर सकते हो बिना किसी problem के और thumbnails बनाकर आप इससे किस तरह earn कर सकते हैं ये भी मैं इसी वीडियो में बताऊंगा। तो हमेशा की तरह बिना बकवास किये वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने Google पर आना है, फिर आपने search में लिखना है ideogram.ai, आपने इस वाली website पर click करना है, click करने के बाद आपने यहाँ पर sign up कर लेना है, मैंने already अपना account यहाँ पर login किया है, login करने के बाद आपको कुछ इस तरह का interface दिखेगा, अब आपने plus वाले option पर click करना है, यहाँ पर आपने अपना prompt लिखना है, मिसाल के तौर पर मैं यहाँ पर एक prompt लिखता हूँ, जो कि North Korea के president के बारे में है, make a YouTube thumbnail, who about North Korean president, the president devil type, background redness illustrations, people's overwhelmed from him, and strict president like devil and people's god, realistic illustration, मैंने यहाँ पर अपना prompt लिख दिया है, अब आपने थोड़ा नीचे आना है, और यहाँ पर आपको बहुत से options देखने को मिलेंगे, जैसे कि illustration, photo, 3D render, typography और cinematic, अगर आप thumbnail बना रहे हो, या कोई picture generate करवा रहे हो, तो आपने simply illustration पर click कर देना है, थोड़ा और नीचे आप देख सकते हैं, magic prompt है, aspect ratio है, और visibility है, आपन सिर्फ aspect ratio का size 60.9 ही रहने देना है, और फिर उपर generate पर click कर देना है, कुछ seconds बाद आपका thumbnail ready हो जाएगा, आप देख सकते हैं, कि जिस तरह का मैंने prompt लिखा था, इसने same to same वैसा ही thumbnail ready करके दिया है, मैंने कहा था कि president devil की तरह हो, और आवाम परेशान हो उससे, जो thumbnail मैंने अचा था, इसने बिलकुल उसी तरह का thumbnail ready करके दिया है, अब हम दुबारा प्लस वाले option पर जाएंगे, पहले वाले prompt को remove कर देंगे, और फिर यहाँ पर एक new prompt लिखेंगे, make a youtube thumbnail, who about, stop eating hen meat because the virus came in hen meat, use a man pick, who body a dale and sick and infection, after eating hen meat, realistic illustrated thumbnail illustration, अब आपने generate पर click कर देना है, मैंने यहाँ पर prompt लिख दिया है, जो कि मुर्गी के गोश्ट में वायरस के बारे में है, एक आदमी मुर्गी के गोश्ट को खा लेता है, और फिर उसकी बॉडी में बहुत infection हो जाता है, आप देख सकते हैं, बिलकुल वैसा ही thumbnail generate करके दिया है, जैसा हमने prompt में लिखा था, और अगर आपने कोई thumbnail generate करवाया है, लेकिन इस चार thumbnails में से आपको सिर्फ एक ही अच्छा लगे, और आपको जो एक thumbnail अच्छा लगा, आप बस उसी तरह के thumbnails को बनवाना चाहते हो, तो आ आपने इसी thumbnail का prompt copy कर लेना है, और दुबारा प्लस वाले option पर जाकर पहले prompt को remove करके, यहाँ पर जो prompt copy किया था, उसे paste कर देना है, इसके बाद generate पर click कर देना है, अब आप देख सकते हैं, बिलकुल उसी तरह के thumbnails इस website ने हमें generate करके दिये हैं,